Let us discuss the concept of electric dipole when dipole is placed in uniform electric field. अभी यहाँ पे हम लोग क्या एज्यूम करने वाले हैं, मान लो मेरे पास electric field है जो टू डायमेंशन में है, ठीक है, या फिर थ्री डायमेंशन लेना है तो थ्री डायमेंशन भी ले सकते हो, जैसे आपको लेना है लो। यहाँ पे हम लोग टू डायमेंशन वाली केस कंसिडर करने वाले हैं। सपोज कोई भी डायरेक्शन में, मान लो यहाँ से यहाँ तक electric field जा रहा है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक जा रहा है, कोई भी डायरेक्शन में आप ले सकते हो, और वो डायरेक्शन में अगर मैंने एक Electric Dipole को रखने की कोशिश की तो फिर क्या इफेक्ट होगा। हमें ये पता है net charge of Electric Dipole is zero, but electric field जो डायपोल का होता है वो कभी जीरो नहीं होता, है कि नहीं, क्योंकि वहां पे दो चार्जेस होते हैं, एक होता है माइनस क्यू, दूसरा होता है प्लस क्यू। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि Electric Dipole के लिए हम लोग डायग्रामेटिक चीज कैसे बनाएं, है ना, एंड दूसरी बात उससे रिलेवेंट डेरिवेशन को हम लोग कैसे प्रोसीड करें। तो सबसे पहले देखते हैं हम लोग, मान लो मुझे डायग्राम ड्रॉ करनी है अभी। सबसे पहले मुझे क्या बनाना पड़ेगा, मुझे सबसे पहले एक electric field बनाना पड़ेगा। कैसे भी बनाओ जैसा आपको चाहिए। I am making something like this. तो ये हो गई मेरी electric field lines. यूनिफॉर्म है तो पैरेलल बनानी है एक दूसरे को। तो ये बन गई electric field लाइंस। ये यूनिफॉर्म electric field है मेरे पास। अभी मेरे पास क्या होना चाहिए, मेरे पास एक डायपोल होना चाहिए। डायपोल को आपको क्या करना है, यूनिफॉर्म electric field में रखना है। तो डायपोल को आप किस तरह से भी रखो तो ठीक है, डायपोल को रख देते हैं समथिंग लाइक दिस। ये है मेरे पास अभी डायपोल, है कि नहीं। अभी डायपोल के पास दो पोल्स होते हैं, एक होता है माइनस क्यू और दूसरा होता है प्लस क्यू। ओके, तो यहाँ पे मेरे पास माइनस क्यू है, मेरे पास प्लस क्यू है। अभी हमें ये देखना है, यहाँ पे इसका जो सेंटर होता है वो जीरो हमें पता है, और जो डायपोल है उसकी टोटल लेंथ हमें पता है होती है कि ये टू ए है। दूसरी बात, dipole moment, electric dipole moment को पी वेक्टर से रिप्रेजेंट करते हैं और माइनस से प्लस क्यू की तरफ मूव करता है, ये बात तो हमें पता है। अभी नेक्स्ट चीज देखते हैं, ये जो प्लस क्यू जहां पे है उसके ऊपर जो फोर्स एक्ट करेगा, ठीक है, तो एफ की वैल्यू क्या होगी, Q into E vector, because direction of a force और ये जो चार्ज का मैग्नीट्यूड है वो सेम है। यहाँ पे अगर हम लोग देखते हैं तो जो फोर्स की वैल्यू होगी F will be equals to minus Q into E vector. तो यहाँ पे मेरे पास दो फोर्सेस है, इक्वल एंड अपोजिट डायरेक्शन में लग रहे, इक्वल क्यों बोल रहे हैं, बिकॉज चार्ज सेम है, यूनिफॉर्म electric field है इसलिए। एनीवेज इनको कुछ नाम देते हैं। ये पॉइंट जो सिचुएटेड है, let that point is situated at A, इसको हम नाम देते हैं बी। अभी यहाँ पे हमारे पास एंगल है, ये एंगल है थीटा, है कि नहीं, तो ये मतलब एंगल थीटा से यूनिफॉर्म electric field में रखा गया है।
अभी देखते हैं हमें क्या चाहिए। देखो एक मेरे पास डाइपोल है और यहाँ पे हमारे पास फोर्सेस भी है। ऐसा कुछ अगर सिचुएशन है तो डाइपोल जो है ना वो हमेशा Electric field के डायरेक्शन में आने की कोशिश करेगा। और आपको पता है अगर कोई भी एक ऐसी चीज़ है आपके पास, मान लो ऐसा रॉड है, और अगर आप उसको कोई तो एक एक्सटर्नल एक्सटर्नल फील्ड में रखते हो तो वो अपने आप को क्या करता है, रोटेट करने की कोशिश करता है, है ना। तो जब भी ऐसा कुछ इफेक्ट होता है जहाँ पे आपके पास मान लो ये रॉड है, आप एक फोर्स ऐसा लगा रहे हो और दूसरा ऐसा अपोजिट डायरेक्शन में लगा रहे हो, तो क्या बनता है, Torque बनता है। तो Torque बनता है तो Torque के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, कोई भी एक फोर्स उसका मैग्नीट्यूड होना चाहिए और दूसरा परपेंडिकुलर, दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है वो हमें निकालना है। तो ये स्पेसिफिक केस में अभी हमें परपेंडिकुलर डिस्टेंस बिटवीन देम निकालना है। तो क्या करना पड़ेगा, दोनों पॉइंट से परपेंडिकुलर लाइंस खींच देते हैं, है ना, समथिंग लाइक दिस। तो पॉइंट ए से हमने एक लाइन खींची और यहाँ से भी हमने एक लाइन खींची। ये जो दो लाइन से एक पॉइंट पे मिलते हैं, let that point is C. तो यहाँ पे एंगल क्या बना हमारा, यहाँ पे जो एंगल बना है let that angle is a theta. Anyways अगर ये थीटा है तो अल्टीमेटली ये भी आपको क्या मिलना चाहिए, ये भी आपका क्या होना चाहिए, थीटा होना चाहिए, है कि नहीं। एनीवेज तो ऐसा कुछ तो हमें मिल गया है स्ट्रक्चर। अभी हमारा कंसर्न ये है कि डेरिवेशन को प्रोसीड करें। तो मेरे पास अभी ए बी सी ये ट्रायंगल है, तो ट्रिग्नोमेट्री यूटिलाइज करके हम लोग आगे का डेरिवेशन प्रोसीड कर सकते हैं। तो अभी तो मेरे पास एक बेसिक सेटअप हो गया। अभी नेक्स्ट चीज देखते हैं डेरिवेशन के लिए हमें क्या-क्या लिखना है। तो जब भी हमारे पास डाइपोल है तो एक कॉमन पॉइंट है, पॉइंट नंबर वन, जो हमेशा हम लिखते हैं लेट। तो जब भी डेरिवेशन स्टार्ट करोगे तो लेट एजम्पशन से स्टार्ट करना है। Let there is exist Electric Dipole which is having two poles minus Q plus Q which are having a finite distance of a 2a held in external electric, uh, electric field, ठीक है, ऐसा कुछ लिख सकते हो आप। नेक्स्ट है let dipole is held in a uniform electric field at an angle theta with the direction of E vector, ठीक है। तो ये पॉइंट लिखा, यहाँ पे आप सिर्फ वो Electric Dipole का बेसिक इंफॉर्मेशन लिख सकते हो, ठीक है। पॉइंट नंबर थ्री देखते हैं। अभी मेरे पास, मैंने अभी भी जो बोला है प्लस क्यू माइनस क्यू, ये जो चार्जेस हेल्ड करते हैं वही चीज हमें पॉइंट के फॉर्मेट में लिखनी है। Let force on plus Q, है ना, प्लस क्यू कहाँ पे है, आपके पास बी में है, और ये कहाँ पे सिचुएटेड है, एक्सटर्नल Electric field में सिचुएटेड है। Therefore force on plus Q at B is given by plus Q E vector and it is acting along direction of E vector, है ना। Force on minus Q at A which is equals to minus Q E vector, it is acting opposite to direction of E vector. अभी हमारे पास यूनिफॉर्म Electric field है, तो अगर हम लोग नेट फोर्स डाइपोल के ऊपर देखें तो plus Q E minus Q E ये एक दूसरे को कट कर देगा, तो आंसर क्या आएगा आपका जीरो। लेकिन माइनस क्यू प्लस क्यू ये चार्जेस है और ये क्या फॉर्म कर रहे हैं, कपल फॉर्म कर रहे हैं, and it rotates the dipole in anti clockwise direction. देखो ना, ये ऐसा करने की कोशिश कर रहा है, तो ये डायरेक्शन में ये लेके जाने की कोशिश कर रहा है।
अगर Electric Field की डायरेक्शन अलग की होती तो फिर वो अलग डायरेक्शन में मूव करता, ठीक है। देयरफॉर यहाँ पे कपल फॉर्म होगा, this couple tends to align dipole along E vector, ठीक है। तो ये मैंने अभी जो एक्सप्लेन किया उसको वर्ड के तरीके में लिखना है, तो इस तरह से आपको लिखना पड़ेगा, एग्जामिनर चेक करेगा, क्योंकि Electric Dipole in uniform two dimensional electric field एक क्वेश्चन एग्जाम में तीन मार्क के लिए, दो मार्क के लिए पूछा जाता है। एनीवेज अगर दो मार्क के लिए पूछते तो इतना सब लिखने की जरूरत नहीं, इसको और कट शॉर्ट करके आप बहुत शॉर्ट में लिख सकते हो, ठीक है। Draw A C perpendicular to E vector, तो ए सी ड्रॉ किया हमने ई वेक्टर के ऊपर। नेक्स्ट देखते हैं, अभी मुझे Torque चाहिए, तो Torque के लिए मेरे पास एक जनरल फॉर्मूला है, उसको बोलेंगे magnitude of moment of a couple, जिसको हम लोग Torque से रिप्रेजेंट करते हैं, which is equal to magnitude of one of the force forming couple. एक बार रिपीट करता हूं, magnitude of one of the force forming couple into perpendicular distance between the two forces. तो अगर ऐसा है मेरे पास, ठीक है, तो Torque की वैल्यू क्या होगी, क्यू ई, ठीक है। परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमें कैसे मिलेगा, मुझे एसी की वैल्यू चाहिए और ये थीटा है, तो sine theta is equal to opposite upon hypotenuse, तो अपोजिट की वैल्यू क्या है, ए सी, हाइपोटेनियस है आपका ए बी, है ना, लेकिन ए बी के जगह पे आप क्या लिख सकते हो, टू ए लिख सकते हो, है कि नहीं। तो ए सी के जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, sine theta into two A. So sine theta के जगह पे क्या लिख सकते हैं, A B, so A B into sine theta, ठीक है। So Torque is Q E into two A sine theta. अभी हमारे पास पी का इक्वेशन है क्यू इंटू टू है, तो सब्स्टिट्यूट करते हैं, रीअरेंज करते हैं टर्म्स को, ये पहला लेते हैं, है ना। So Q into two A की जगह पे पी लिखा, ई साइन थीटा। तो यहाँ पे हम लोग अगर इसको वेक्टर से रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो Torque की वैल्यू होगी P vector cross E vector. अभी क्वेश्चन ये आता है, अगर ऐसा कुछ है हमारे पास तो फिर जो Torque है उसके डायरेक्शन कैसे दी जाएगी। Certainly right hand screw rule use कर सकते हो आप, एंड उसकी जो डायरेक्शन है it is perpendicular to P vector and E vector. तो जो डायरेक्शन में आपका पी वेक्टर है, जो डायरेक्शन आपका ई वेक्टर है, उसको परपेंडिकुलर होगा। एनीवेज और अच्छे से समझना है तो it is perpendicular to plane of paper and outwards, तो वो बाहर आने की कोशिश कर रहा है ना। मेरे पास ऐसे दो वेक्टर्स है, समथिंग लाइक दिस, इसको इस तरह से पकड़ते हैं, है ना, समथिंग लाइक दिस, और यहाँ पे अगर रोटेट होगा आपका तो राइट हैंड स्क्रू रूल के हिसाब से आपका जो डायरेक्शन है वो बाहर की तरफ आना चाहिए। सो अलोंग यहाँ पे हमारे पास केसेस है, पॉइंट नंबर सेवन एट नाइन ये केसेस है, ठीक है। तो आप केस करके भी लिख सकते हो वन टू थ्री के टर्म्स में। सो, अगर ई वेक्टर और ये पूरा का पूरा डायपोल एक ही डायरेक्शन में अगर है तो थीटा की वैल्यू अल्टीमेटली आपकी जीरो बन जाएगी। थीटा की वैल्यू जीरो बनेगी तो Torque की वैल्यू जीरो बनेगी, इसका मतलब मिनिमम होगा और इसको बोलते हैं हम लोग स्टेबल इक्विलिब्रियम। दूसरा, अगर आपने एक काम करो, ये पूरा का पूरा ऐसा टर्न करके 180 डिग्री थीटा अगर आपका है तो फिर Torque क्या होगा, ई के डायरेक्शन में आने की कोशिश करेगा, मतलब 180 डिग्री पूरा का पूरा का पूरा टर्न होके वो ओरिजिनल पोजीशन पे आने की कोशिश करेगा, स्टेबल होने की कोशिश करेगा। अगर इनिशियली 180 डिग्री एंगल है तो उसको हम बोलते हैं अनस्टेबल इक्विलिब्रियम। एनीवेज, और Torque की वैल्यू मैक्सिमम कब होती है, जब भी ये थीटा का एंगल 90 डिग्री होता है, because sine 90 degree is 1। So Torque max, theta की value 90 degree when Torque max is equal to P.
और लास्ट पार्ट है, कभी-कभी ये क्वेश्चन भी एक मार्क के लिए पूछते हैं, Torque का डायमेंशन निकालने के लिए बोलते हैं, या फिर वो बोलते हैं electric dipole in uniform two dimensional field का डायमेंशन लिखो। सो, इसका यूनिट हो गया न्यूटन मीटर। डायमेंशन क्या होगा न्यूटन के लिए, है ना, फोर्स है आपके पास, मास इंटू एक्सेलरेशन का डायमेंशन लिखो और ये मीटर है आपके पास, उसका सब्स्टिट्यूट करो। So final answer dimension M one L two T minus two. तो अभी हमने क्या पढ़ा, अभी हमने पढ़ा topic of electric dipole in uniform two dimensional electric field.